चालो जै जीनेंद्र आज का लेक्षर शुरू करेंगे सत्तक है बीस्वा उद्देशक है सात्वा और उसका नाम है बंद पहले आहो चुका है ये लेकिन यहां रिपीट आ रहा है तो कुछ और एक्स्क्लूजिव होगा इसलिए यह रिपीट आ रहा है तो उसको समझना भी आपको आसान होगा क्योंकि प्रयोग बंद हमने पहले किया हुआ है जीव प्रयोग बंद और विश्रसा बंद यह उसके दो प्रकार हो चुके हैं बंद के प्रकार कितने है तो यहां परमत्माने विष्वल्ड करें लिए तेन तीन बंद बताया लग तरीके से तीन बंद मैंने बोला ना आपको की कुछ आपको स्पेशल मिलेगा यह भी रिपिट हो रहा है तो क्योंकि पार्ट ऐसे रिपिट नहीं होता है बंद कितने प्रकार है तो प्रभु कह रहे हैं गौतम बंद क तीन प्रकार है एक जीव प्रयोग बंध दूसरा है अनंतर बंध तीसरा है परंपर बंध तो यह तीन प्रकार के बंध है उसमें जो प्रयोग बन्द है वो जीव के प्रयोक से अथ्वा तो आत्म वीडिय से मतलब आत्म शक्ति से अत्म की अंदर की शक्ति अंदर की क्रिया करनी की शक्ति के कारण बन्द होता है और कर्म का आत्मा के साथ बंते हुए सबंद को भी बंद कहा है तो यह हुआ जीव प्रयोग बंद जो जीव के अपने कर्म करने की ताकत के कारण जो कर्म बंद हो उसका नाम है जीव प्रयोग कर्म बंद उसके बाद है अनंतर बंद हो जो बंद या फिर सबंद वर्तमान में ही हुआ है और एक दो समय व्यती नहीं हुआ है उसको अनंतरबन का है मतलब अब भी हुआ तो वो अनंतरबन अब भी हुआ अब भी हुआ और हो सकता है वो बंद के परंपरा में चालू रहे आगे तो उसको कहा है अनंतरबन जब तीन समय आगे निकल जाए तो ऐसे बंद को परंपर बंद कहते हैं. मतलब आप अभी कोई कर्म कर रहे हो उसका बंद हो रहा है और वो बंद अगर हो रहा है तो वो हुआ आपका अनंतर बंद अगर बंद चालू है तो और अगर ये बंद कुछ समय तक निकल जाए आगे तो उसको कहा गया है परंपर बंद तीन समय निकल जाए बंद हुए तो वो हो गया अब परंपर बंद तो आठे प्रकार के कर्म बंद में और उदे के कर्म में ये तीनों प्रकार होते हैं जबी भी आपका कर्म बंद होगा या जबी भी किसी कर्म का उदे होगा तो आपको त तो इस तरह से यहां तीनों प्रकार के कर्मबंद यहां बताया गया है तो यहां वही आ गया ना भूत कालिन वर्तमान और भविश्यकाल मतलब अभी जो चालू है वो वर्तमान जो बंद हो चुका है और 2-3 समय निकल गया है और अब वापस कर्म बंद कर रहे हो तो भूत्काल और वर्त्मानकाल यहां दो ही बंद आया, आठे प्रकार के बंद में, कर्म बंद में और उदे कर्म में जब उदे में आएगा तभी यह तीनों प्रकार होते हैं, जीव प्रयों पांच शरीर, चार संगना, छे लेश्या अधी कर्म रूप नहीं है, वो कर्म जन्य भाव है, ध्यान से सुनिएगा, पांच शरीर, चार संगना, छे लेश्या, ये सब कर्म रूप नहीं है, वो कर्म की वर्गणा है नहीं है वो, लेकिन वो कर्म जन्य भाव है, तो जबी भी कर्म की वर्गणा लगेगी इसमें से किसी ना किसी भाव को पकड़के ही लगेगी उसी में तद्योग ये पुद्गलों को सबंध होना और तजनीत कर्मों के बंद में पुर्ववत त्रीवी धता होती है तीन प्रकार से इसलिए जब भी इनके साथ सबंध होगा कर्म का कर्म रूप और कर्म जन्य भाव जब ये दोनों का सबंध होगा कार्मन वर्गणा और कर्म जन्य भाव तब वो तीन प्रकार से ही बंदेंगे जीव प्रयोप्बन अनंतर बंद और परमपर्बन गनान अगनान आत्म भाव रूप होता है गनान भी आत्मा का भाव है अगनान भी आत्मा का भाव है दिखे गनान अगर कर्म होता ना ध्यान से सुनिएगा गनान अगर कर्म होता ना तो कोई अगनान बानता ही नहीं हर कोई सुभी गनान बान लेता और कोई अभवी होता ही न अगर गनान अत्मा का भाव रूप नहीं होता गनान अगर कार्मन वर्ग्णा होती तो गनान कभी भी प्रयोक से नहीं बनता है समझ में आया अगनान भी प्रयोक से नहीं बन सकता उसके उपर से आवरन हटा सकते हैं बस आवरन हटा सकते हैं वो भी भव्य हटाएगा अभवी तो भी नहीं हटाएगा जिसको समयक दर्शनी नहीं होना है वो कहां से हटाएगा बोलो तो जीव के साथ इसलिए उसका सबंद होता है ये जीव के साथ सबंदित है ये आत्म भावरूप है इसका आत्मा के साथ सिधा सबंद है ग्नान और अगनान का सिधा सबंद आत्मा के साथ है अगर आत्मा में वीर्य भरपूर है यानि कि वो वीर्यवान है यानि कि वो विर्यांत राय कर्म के उदय को रोकने वाला है तो ही वो अगनान का उगाड कर पाएगा वरना वो आत्मा कितना भी खोशिश कर लेगा वो अगनान को नहीं हटा पाएगा मतलब जो मिठ्यात्वी है वो कभी भी अगनान को नहीं अटा सकता और जो भवे जीव है वो अगनान को हटा कर आत्मा के गनान का उगाड कर ही लेगा करही लेगा बेराबर तो oynान और अगनान आत्म भाव रूप हो गया अगनान और अगनान की कोई भी कार्मन वर्गना आपको नहीं मिली ठीक है कितना भी अगनानी हो कितना भी मिठ्यात भी हो कभी भी सम्य ज्यान को फीज कर ला है नहीं पाएगा जब उसके आत्मां के भाव ही मिध्यात्व के है तो कहां से समयoten आएगा सोचो अब कौन से जीव को कितने बंद होते हैं तीन प्रकार के बंद है जीव प्रयोग बंद अनंतर बंद परंपर बंद बराबर तो तीन प्रकार में से नार्की के ग्नाना वरण या कर्म बंद कितने प्रकार को का ग्नार्की को तो वह तीनों प्रकार का है वह मानिक तक तीनों प्रकार के ग्नाना वरण बन सकते हैं प्रयोक बन से भी अनंतर बन से भी और परम्पर बन से भी अच्छो है अच्छो कि अच्छोब्ष अच्छो आभी आप अनंतर परम्पन नहीं कि इतले तो कि बले प्रयोक बंदा ने वीसरसा बंद आवेगिने कि इतले डिले करन नौ हो जिबा कि एनु रिकिन अथै प्रयोग जीव खुद करता है विश्रसा सभाविक है तब ही मैंने बूला था कि जिनके चार घाती कर्म के उघाड होना होगा आत्म प्रदेशों में से चार उघाड हुआ होगा तो वो घाती का जिनके आठों खुले है वो ही घाती दोनों के ख्षय कर पाएगा बराबर और जिनके चार ही उघाड होंगे न वो तो अघाती का ही ख्षय करेगा घाती का कभी विक्षए नहीं कर पाएगा यादे मैंने बोला था जाकि जनके चार का यह जिए जिनके आठ्छों के अठछ Кон करें वह जनकर तो वह गया बन्ए इसको बहुत अच्छे से समझना है और वही बंद अभी रिपीट में आ रहा है तो यहां आपको यह चीछ जानने को मिली कि गनान और अगनान आत्मा की भाव है आप देखो अगर वह भाव नहीं होते तो गनाना वरन दर्शना वरन का क्षय आप कर पाते की नहीं हर जीव कर अगर हर जीव कर लेता है तो कोई अभावि या जाति गवे होता दॉन का मियर्श होता जाति गनान वरन कर्म के बी और अश्ची के टासलद सकते हो तो यह नहीं हमेशा स्वाभाव होता है किसी जीव को आत्म भाव के हिसाब से आठो के आठो प्रदेश बंद रहते हैं तो वह अगनान के भाव हो गए उसके आत्मा में और किसी आत्मा में चार ही कर्म खुल सब्सक्राइब नहीं तो वह घाती कर्म कषय कभी नहीं होगा इसलिए वह अभवी है इसको अगाती के तो होते हैं आप समझ लो कि जो जीन के जाती भव हो जाती हव है उनके तो अगाती कि कर्मक्षय नहीं और वो तो आउठोषीक का बन भी नहीं बानता है ये भी मैं बोला था यादे पहले निंद्य निगोद सुना है कि नहीं निगोद के गोले के जिव निगोद गोले में ही रहेंगे मतलब क्या उनके तो आंठों के आंठों प्रदेश धके हुए पड़े तो जिनके आंठों धके हुए पड़े हैं बोलो वो गाती अगाती दोनों का ख्षय नहीं कर पाएगा बराबर जो अपना शरी जो इंद्रियम है वो उसमें से बार निकल लिए कि उसमें शक्ति है नहीं है तो यह क्या हुआ यह आत्मभा हुआ कि नहीं अगनान उसका वो कभी भी गनान का उगाड कर पाएगा मतलब आप गनाना वरन कर्म खीच के कर पाओ यह पॉसिबल ही नहीं है अगर आपके आत्मा में गनान भवेता है और आप में वो विर्यांतराय का की कैपेसिटी है समझ में आ रहा है अगर अंत्राय कर्म को दूर करने की क्यापीसिटि है, विर्यांत्राय को दूर करने की, तो ही आपका ज्ञानवरन का उगाड़ हो पाएगा बराबर तो आठो कर्म का दूर करने की शक्यता और उसकी शक्ति भवेजीव में है चार घाती को दूर करने की शक्ति और चार अगाती कर्मा आठो कर्म को दूर नहीं करने की जो आप अशक्ति बोलोगे जो दूर नहीं कर पाए ऐसी अशक्ति जाती भवेजीव में में बराबर और चार अगाति को दूर करनी की शक्ति अगाति तो वह दूर करते ही जाएगा नाम कर्म बनता जाएगा से वो बूतर गोत्र बदल बदलता जाएगा उसको खतम करेगा निवर्द को खत्म करके उच्गोत्र का बंद करता रहेगा पर चार घाति का वोग शहीं नहीं कर पाएगा कभी भी समझ में आया है उसके चार ही उघड है आठों गड है यही नहीं उसके आठों गड है उसा रखे संघि लूजल इंव्या आयं था ईृसक जो क्रोल्प कित भरति टादि नी और इसी में वह इन चारफ याय थियूर भालंक प्रसद्ज से सब्सक्न केते रहा किसे अजिनकों सब्सक्राइं दर दुस्unci दैए एक उचन आठो के आठो खुले है पर पर जिष्ट ए और जिनकी सदी है लेकिन अननत काल तक पाहां से बाफनी आएंगे कि यद्म Sig Prest 벗 लेकिन अननत काल तक उनकी मुटित नहीं है तो अपावी जी हुएृं तो कुखिय उनकी आदी तो होती दी हर एक भव में मनुष्य भव मिला देव भव मिला तो आदी तो हुई आदी हुई पर अनन्त काल तक घुमना ही घुमना है मतलब क्या हुआ कि उनके चार घाती तो वो बदलते रहेंगे लेकिन चार घाती को वो हटाई नहीं पाएंगे तो चार का यूगाड अब उसके बाद आवो अनन्त काल से वही पड़े है अनन्त काल तक वही रहेंगे एक ही जाती से बाहर नहीं आएंगे उनके आठों के आठों बंद पड़े हुए तो वो जाती पवे हो गए हां वो जाती पवे हो गए उनके आठों के आठों बंद पड़े और अनादी सांथ दराबर अनादी है जिनकी लेकिन सांथ है अन्त जरूर है उनका अन्त जरूर है अब अनादी काल तक वो वहाँ पहु बेराबर तो इस प्रकार से क्योंकि उनके आठों के आठों उगाड हो चुके देखे आठों का उगाड होना आठों का उगाड हो सकना आठों में से चार का ही उगाड होना और किसी का उगाड नहीं होना चारों प्रकार के जीव आए कि नहीं आपके सामने तो इसी से आपको जीवों के बारे में मालूम पड़ेगा और ये किसके कारण हुआ तो अनादी बंद रे विस्रसा बंद और प्रयोग बंद ये किसके कारण हो पाया विस्रसा बंद और स्वाभाविद बंद अबार कि को कुं गनाना वरन का कर्म बंद ये 3 printed प्रकार से पड़ता है आपको कर्म ये 3 प्रकार से अब वापस ये 3 प्रकार को समझा पहला प्रकार है प्रयोगма तो बंद बांदेगा तो वो भी आपका गनानावरण का प्रयोग बंद कौन कर सकता है भवे जीवी कर सकता है बागी कोई कर सकता है भवे जीवी गनान का आवरण हटा पाएगा न तो प्रयोग बंद से ही हो पाएगा स्वभाविक से तो नहीं होगा न वो नहीं Um जिनको ये प्रयोक बंद है वो नानावरन का वह हो गया जीव प्रयोक बंध फिर अनंतर बंध क्या है तो जो बंध क्या सबन्द वर्थमान में ही हुआ हो अभी वर्थमान में ही घ्नानाअा और परंपर 한번 उसको दो समय लग चुका हो तो यह तीनों तीन जो जिनको बंद पढ़ रहा है ग्नाना वरण का यह आठो कर्म का जिनको यह निरंतर रूप से बंद पढ़ रहा है तो वो नार्की के जीव में तो आ नहीं आ नहीं क्यूंकि उनको तो यह तीनों जीव हो सकता है पंचिंद्रिय है इस ठीक है अब आंट प्रकृतियों के उदे में त्री विद बंद तीन प्रकार से बंद आंट प्रकृति के उदे में वो बंद था बंद हो चुका है अब उसकी उदे आएगी तो भी वो तीनों प्रकार से आएगा जीव प्रयोग बंद वाला भी उदे में आ सकता है परंपर वाला भी और अनंतर वाला भी उदे में आने वाला कर्म बंद बराबर इसी प्रकार से नारकी से लेकर वहमानिक तक तीनों प्रकार आएंगे अब वेद त्रहिमा स्त्री वेद का बन वो भी तीनों प्रकार्श असुर कुमार को स्त्री वेद वो भी तीनों प्रकार्श वेमानिक जाती में भी स्त्री वेद तीनों प्रकार्श तो पुरूश्वेज त्री वेद और नपुन सकवेद तीनों को तीनों प्रकार के वेदाएंगे इस क्रम्सव ओधारिक वैक्री आहार, तेजस और कार्मन पांचों शरीर, आहार संगना, भय संगना, मैथून संगना और परिग्रव, चारों संगना, फिर कुष्ण, नील, कापो, तेजो, पदम और शुकल, ऐसे छे लेश्या, फिर तीन दरश्टी, समयक दरश्टी, मिठ्या दरश्टी, मिस्त्र दरश्टी, और मती अग्नान, सुर पर्व का बंद भी तीनो प्रकार से होगा, कितने प्रकार से, तीनो प्रकार से होगा, विभंग गनान, जो देवो को होता है, उसका भी बंद कितने प्रकार का, तो वो भी तीन प्रकार, जीव प्रयोक बंद, अनंतर बंदर परंपर, क्योंकि वो चालू रहेगा, चालू समझ मा आवी क्यों बोलो सरस्य समझ वा जिवुँछे आना थीद समझाय चे आपणने कि ग्नान अने दर्शन बनने ग्नाना वरण अरे ग्नान अने अग्नान बनने आत्माना भाव रूप छे मनुश्य थी बांधावानू अथवा छोडवानू कोई पन जीव थी शक्या नथी बेराबर चला आओ अब शतक है 20 वा उद्देश शकाठवा देखो अभी आपने जीव के मामले में सोचा देखो यहां ध्यान से सुनो जैसे जीव में है ना भवे अभवे जाती भवे भवे अभवे जाती भवे जीव में आ गए तो जीवों में सर्व प्रकार के जीवों में आएगा ना प्रुथ्विकाय में भी आएगा की नहीं यही बात निगोद में भी आएगी की नहीं नित्य निगोद है ना था के ना नित्य निगोद में भी आएगा उसके बाद ये चीज आपको पुरुथवी का है उप का है तेव का है दिखो पुरुथवी का है मरुदेवा मता थे है और उसी मैं से सीध़ तीसरे भव में मोख्ष गए तो वहाँ ही उनको वहाँ भी उनको मिला की नहीं मिला मोक्ष की साधना का साधन मिला की नहीं हाँ अकाम निर्जरा वही पर ही हुई न आपको यहां ये मुद्दा समझना है अपका जो हमारा अभी का जो उद्देशक है वो ये कह रहा है कि कोई भी जीव हो फिर वो पुरुथवी काए हो का अप काई हो तयुकाई वायू का या फिर पंचंगनी पंचेंदिय के जीव, या फिर निगोद के जीव, अनन्त काई जीव, जो साधारन भी हो या सुक्ष्म भी får सभी जीव में आपको भवय अभवय मिलेगा ही मिलेगा तो जब प्रुथ्वी काय में भवय अभवय आ गया तो जमीन में भवय अभवय आएगा की नहीं बताओ अपने आप तो अपकाय में भवय अभवय अभवय आएगा की नहीं कि यह पानी suitable है यह पानी suitable नहीं आएगा कि नहीं आएगा बताओ तो पृथवी का है अप का है तेव का है वायू का है वनस्पति का है सब में यह चीज आएगी सब में आपको मैं अब यह समझा हूँ कि ये मात्र धाई द्वीप को छोड़के और धाई द्वीप में भी आपको कर्म भूमी और अकर्म भूमी मिलती है मिलती है कि नहीं मिलती है तो कर्म भूमी के अपकाय, तेवकाय, वायुकाय, वनस्पतिकाय, शुद्ध होते है और अकर्म भूमी के ऐसे मिलेंगे कि वहां का अन्न खाके भी आपको मोखष नहीं होगा बोलो होगा अकर्म भूमी के जीव मोखष जाते हैं बता ओ नई जाते हैं ना तो मतलब जीव में सब जीव आ गए परुथवी अटेव, वायू, बनजबती सब दया सूब और शूब आ गए जीव में ना बराबर समझ में आ रहा है करम पुम्य करम पुम्य क्यों आई क्योंकि आपको भी वो जीव में भी भवया और अभवया आये की नहीं अगर जीव में भवयता अभवता है तो भूमी में भवयता अभवयता होगी की नहीं होगी बताओ तो धाय दीव छोड़के असंख्य दीव समुद्र है सबका पानी सबकी वहां की मचलिया वहां के पानी के जलचर जीव वहां के जमीन के उपर के बाकी के जलचर जीव खेचर जीव वहां उड़ने वाले वहां पे आपको पानी में तो जीव मिलेंगे ही मिलेंगे पानी मेंसे जीओ, कोई मगर वगर या कच्छुजबी तो जमीन पर घूमने वाला ही मिलेगा, मिलेगा कि नहीं बताओ? वहां भी वनसपती मिलेगी रतनके मिले ही, लेकिन पानी तो पानी मिलेगा, आपकार जैसा? वो तो रतनका नहीं होगा, आपकार तो? और उसमें मचलिया अजार-अजार योजन की स्वयमपूरमण समुधर की मचलियां वो तो अ रत्न की नहीं हे ना सामन्य जीव है ना तो वो पानी वो धर्ती और वहां के जीव बोलो भवे हैं क्या वो उसी भव में मोक्षवार से जा सकते हैं ने तो आप समझ में आया कि खाली जीव भवे अभवे आ गए तो अपने आप भूमी भवे अभवे हो गई समझ भावियू बेराबर जब भूमी भवय भवय है तो जीव भी अपने आप क्योंकि वो ही तो पृत्वी का है पृत्वी का है कि ही तो जीव है वो चल तो जो ढ़ाई द्वीप है कर्म भूमी उसमें से पंदर कर्म भूमी पांच वरत, पांच एरावत, पांच माविदेक शेत्र और बाकी की तीस कर्म भूमी वो ढ़ाई द्वीप में से पांचो हिमवद शेत्र, पांचो हिरनेवद शेत्र, पांचो हरिवद शेत्र पांचो रम्यक्षेत्र, पांचो देवकुरू और पांचो के पांचो उत्तर पुरू वो सब आपको कर्म भूमी ही मिलेगी और उसके बाद के बाकी के सारे द्वीव समुद्र में सब की सब भूमी कैसी? कर्म भूमी है कहीं भी? कर्म भूमी का अर्थ क्या हुआ? तो खेती की जरूरत नहीं पड़ती वहां पर वनस्वति अपने आप उख जाती है वहां पर कलपव रुक्ष अपने आप उख जाते हैं लेकिन ये कलपव रुक्ष होने के बावजूद भी उन में से कोई भी जीवमूक्ष नहीं जा पाएगा बराबर उसमें भव्यता नहीं है पुन्य जरूर है लेकिन भव्यता नहीं है समझ में आ रहा है ज्यादा पुन्य बांदोगे ना तो आपको बनाएंगे वो यूगलिक हाँ ज्यादा पून्य बांधो आप बन जाओगे यूगलीक और ज्यादा पाप बांधो आप पहुँच जाओगे तीरियन चोर नरक में हमको मध्यम में रहना है, मनुष्य बनना है, पंचेंद्रिय बनना है और फिर मोड जाना है अभी कर्मा कर्मा में काल परिवर्तन कैसे होता है, उत्सर बिनी और आउसर बिनी रूप काल कर्मा कर्मा भूमी में कहीं नहीं है, तो कर्मा भूमी में भी नहीं है और बाहर के जो द्वीब असंख्य द्वीब समुद्रे उसमें भी नहीं है मात्र पांच भरत पांच एरावत पांच माविदे की दसी भूमी में उसर पिणी उसर पिणी मात्र पांच भरत में और पांच एरावत में उसर पिणी माविदे में भी उसर पिणी उसर पिणी नहीं लेकिन है वो कर्म भूमी उसका कारण यह है कि ग्रे का घूमना यह बाहर के एरिया से लेकर अंदर 180 योजन के एरिया में ही वो घूम रहे हैं ठीक है और वहां पर कहीं पर भी महाविदेख शेत्र का एरिया आता नहीं है वहां पर 5 बरत 5 एरावत सभी धाई द्रिप के आएंगे और यही कारण है कि यह उतसरपिनी यह गुमने के कारण क्योंक दिर दिर अंती मारे में वो नीचे उतर जाएंगे तो वह अशुब अंती मारा 5 चठा आरा होगा दूसरम कारगा विर वापस चठा आरे से उपर चड़ेगा बराबर मीडियम में मध्यम में पोंचेगा तो मध्यम आरा आ जाएगा जहां पर तीथनकर सब होंगे तो दिर अपर से ही घूम रहा है और यही कारण है कि इनके उपर से घूमने के एक शेत्रों के उपर से घूमने के कारण ही मात्र इस दस क्षेत्रों में ही उतसर पिणी और अवसर पिणी बराबर माय विदेक्षेत्रों में नो उतसर पिणी नो अवसर पिणी वहां का काल अवस्थ समझ महावी यू बद्धू बोलो प्रागड जो पांच महावी देख शेत्रों में उतसर पीनी आउसर पीनी काल होता है उतसर पीनी का मतलब क्या तो जो काल में तब उपर है ग्रेम अंडल सबसे उपर है सरोत कुरूश उचाए क्योंकि जितने लोगों की तब होगा ना है तीन गाव की काया है बराबर उसी से 800 योजन उपर तीन गाव की काया वाला दो हाट चोड़ा करके खड़ा रहेगा ऐसे दो हज़ार तो वो हो गया एक धनूश ऐसे दो हज़ार धनूश बराबर एक योजन 2000 धनूश बराबर एक गाव, ऐसे 4 गाव बराबर एक योजन, तो 8000 धनूश हो गया, ऐसे दो हाथ खड़ा करके खड़े रहो, ऐसे 8000 धनूश हो गया, तो आप सोचो की 3 गाव की काया वले का एक धनूश कितना बड़ा होगा, तो उसके बराबर 800 योजन उचाई, उसके बरा यादा उंचाई पे होगा सर्वोत कृष उंचाई पे इसलिए वह ऊत्सर बिरिंकाल है शरुवात है उसकी पहला आरा दूसरा आरा तीसरा आरा चोत्या आरे तक जैसे दूसरे आरे में आपको बंद्रासो धनुष की उचाई आ गई तीन गाउसे तो वह फंद्रासो धनुष वाला आपको उसके आझ जूस्ष यूजन तक आपके जोतिस्शक्र उतर चूकाई उसके बाद आएगा दूसरा आ्रा कि दूसरा आरा बोल दिया म Δया मैंने तीसरा आरा तीसरा आरा तक वो 500 जनुष के memorize a जाएगी ऐसे 60 तो थोड़ा और नीचे उतर गया उसके आंट सो योजन अब तीसरे आरे के अंत में परमात्मा का जनम हुआ है पांसो धनुष की काया हो गई हजार से पांसो धनुष की काया तो वह इतना नीचे उतर चुका है पांसो योजन के पांसो धनुष की काया के दो हाथ खुला रखेगा ऐसे आंट हजार धनुष बराबर एक योजन तो अब वह तीन गाउ से पांसो धनुष की तो हाथ बहुत कम हो जाएगा तो बराबर जोतिश शकर का घूमना भी नीचे उतर चुका है मध्यों में आ गया है तो अब वह पां करम भूमी बन गई धीर अशी मसीक रुषी उङाने पड़ेगा अब तक कलपर रुष इवार्टी का घुकर हो जाएगा तब चाकर यहां से मोक्षमार्ग खुलेगा तो आदीनाद भगवन का जनम होगा उनके जनम होने के बाद उनकी दिक्षा होगी दिक्षा होने के बाद उनका केवल ग्यान होगा अब यह कितना समय हुआ 84 लाग पूरवा में से आँ सोच सकते होगे उनको केवल गैन 83 लाग पूरवा में होता है बराबर बस एक लाग पूरवा का ही केवल इ परियाई होता है तो अपने अब 14 रा आ गया कि नहीं तीसरे आरे के अंतीम 84 पकवाडिये में भगवान का जनम हुआ है लेकिन भगवान को केवल ग्यान कब हुआ त्यासी लाग पूर्व जाने के बाद चौथे आरे में होगा ना चौथे आरे में भगवान को केवल ग्यान हुआ है जैसे ही भगवान का केवल ग्यान होता है वैसे मोक्षमार्ग खुला होता है उससे पहले नहीं तो जैसे आदिनाद बगवान को केवल ग्यान हुआ मोक्षमार्ग खुला और परमाचमा को केवल ग्यान होने के बाद तुरंत ही मरुदेवा माता भी केवली हुए और वो सबसे पहले मोक्षमार्ग में गए यह पूरे उतसर पिणी औसर पिणी में इस काल चक्र में मरुदेवा माता पहले मोख्ष गए यह उतसर पिणी में बराबर औसर पिणी में बराबर सीधी बात है कि आदेश्वर ददा के पहले के तीनों आरो में पहले दूसरे तीसरे आरे में मोक्शमार्ग बंद सब्सक्राइब ना अगर मोक्शमार्ग खुला तो तो पहले मरुदेवा माता नहीं जाते ना तो रह खोल हो दो हो अब समझवेन के आगे कि मोक्ष मार्ग हमेशा खोला नहीं रहता है परमात्मा की याजरी के बांद घुलता है । काजरी हmy छोगमात्मा चुप में के झालई होके कितने लोगों को मोक्ष के लिए के द्वार खोलते हैं सोचो आप जरा परमात्मा का पुनिय कितना है कि मोक्ष का मार्ग तक खुल जाता है उनके केवली होने पर ही तो तब से जो उत्थान कर्म बल वीरिय और पुरुषकार पराक्रम उसकी क्रम सहब वृद्धी होगी आदिनाद बगवान के जर्म के बाद आयुश्य रहोगा ना घटेगी देखो यहां तक घट गई है बराबर आउसरपिणी में यहां तक घट गई है लेकिन आपके उत्थान कर्म बल वीरिय पुरुषकार पराक्रम तब वधे बड़े क्यों क्योंकि अब अमोग्ष जाने के योग्य आपकी भूमी हो गई देखो भूमी और जीव को कैसे संजोग दिया है अपने अब भूमी अकर्म थी अकर्म में से यही बरत्षित्र कर्म भूमी हुई अब कर्म भूमी तब हुई जब वहां पर असी मसी कुरुषी की जरूरत पड़ी आदेशर भगवान ने जनम लेने के बाद राजा बनने के बाद असी मसी कुरुषी सिखाई अब समझ रहे है कि बराबर है हां बहुत कुछ आठ जानने को मिल रहा है पुद्गलों के वर्णा गंदर रसस पर्शव भी क्रमशा सूप सूपतर होता है मतलब पुद्गल शरीर 500 धनुष के आ गये शूप हो गया उससे पहले 600 धनुष वाले शूप नहीं है क्योंकि मोक्ष की जो सिद्शिला का एरिया है ना मात्र शिला के उपर बार योजन की उचाई है शिला बार योजन जाड़ी लेकिन सिद्शिला के उपर थोड़ा ही थोड़ी ही जगा है ना एक योजन कितनी है और उसके चठे बाग में एक योजन का चठा बाग यानि की 300 धनुष उससे ज्यादा नहीं एक योजन का हटा बाग कि इतना होता है सिर्फ 300 धनुष बराबर तो 300,000 धनुष वाला ही मोक्ष जा पाएगा तो 3,000 धनुष आपके टूठड करो संपर शरीर उससे टूठड ज्यादा uक जरीर होगा जिसका वोई मोक्ष जा पाएगा तो 500 धनुष कई काया वाला ही अपना 2,000 प्रूठड शरीर बना सकता है previous 6,000 योजन की काया वाला तो ढूंद नेगा तो 600 होगा ना चाहा शो होगा कि चाहा थी चाहाँ थार्ड कि आत्वा किटना ओगा अब चाहाँ योजन के ऊगा ना वाला सिथा शेत्र के ऊपर के एक योजन के चटे बाग में समा सकता है अब देखो ये क्लियर गणित है 500 धनुस वाला ही क्यों मोग जाएगा अच्छा यह यह साइस थे जह त्या जग्याद नथी क्यों क्लियर गणित है जग्याद नथी अभी आमारी यहां पांच फूर्ट छे फूर्ट साथ फूर्ट की उचाई होती है कि नहीं है तो वहां 500 धनुस 600 धनुस 700 धनुस होगा की नहीं होगा सजिपर मिलेंगे एंपांच वाले नहीं पहले नहीं के समय की वी में बात करहीं हो इस समय मीं इव हम हें ऑच के समय में पांच चार फूर्ट पांच पूर्ट चे फूर्ट साथ पूट पूट पांच अलग अलग रेंज है कि नहीं आज के समय में तो आदेजनाज भगवान के वक्त भी जब मोक्षमार खुला होगा तब भी 400 धनूस 500 धनूस 600 धनूस 700 धनूस 800 होंगे कि नहीं होंगे होंगे ही ना सिधी बात आज है तो तब भी होंगे ही तो आप सोच लिजिए कि 600 धनूस की काया क्या साड़े 500 भी नहीं जा पाएगा क्योंकि वहां जगाई नहीं है जगाई उतनी अवगाना होके सीद्ध बगवान बैठेंगे ही उतने में माथा उसका उपर आड़े चाता है अलोक के साथ लेकिन जो नीचे है वो पांच भाग छे भाग तक तो एक ही भाग है ना छे में से पांच भाग तो खुला रहता है तो पांच सो धनूस के उपर किया होगा ना वाला कभी नहीं जा सकता समझ में आ गया आओ देखो इसमें लखा है नेवत्य उसक पिनी अवठी नम तथ काले बनते समना उसो मतलब यह हो गया कि उसकाल में नथी अउसर पिनी नथी अउसर पिनी कहां पे अवस्थीत काल है वो महाविदेक शेत्र में देखो गाठा यहां पूरी हो गई और यहां गाठा पूरी करने के बाद भी जो यहां विवेचन दिया गया है उसमें ये लिखा हुआ है ध्यान से सुनियेगा मैं बोल रहे हूँ जो भावर्त किया है ना उसमें क्या किया है आप हमको वो सुनना पड़ेगा आप सुनो वहां काल अवस्थीत होता है यह बात यहां पूरी हो गई लेकिन आगे क्या लिखा है कि जो वृद्धी होते हुए क्रमर्श उच्चत मवस्था आ जाती है उसको उच्छर भी निकाल केते हैं उसका कालमान दस कोड़ा-कोडी सागरोपम का है अब ये दस कोड़ा-कोडी सागरोपम का कालमान क्या गाठा में आ सब्सक्राइब नथी तो पहलसे नथी हो सह में बोली आध्या फरीथी बोली और शब्सक्राइब ने पंजना है na〜 लादा सिर्फ सब्सक्राजर ओगंशा नहीं है अवस्थीत काल होता है बस आपकी गाथा पूरी हो गई अन्य पच्छी एक्स्ट्रा लख्यू छे एक्स्ट्रा विवेचन में लख्यू छे कि जारे वर्ण पुद्गलों के वर्ण गंदर रसस पर शक्रमाश शूप शूपतर होते हैं तब व्रुद्धी होते वह उसमें उच्छत मवस्था आ जाती है उसको उच्छर भी नी काल केते हैं और उसका काल दस कोड़ा-कोड़ी सागरोपन है मतलब यह चे क्या दस कोड़ा-कोड़ी नो टाइम गाथा मान न थी मूड मान न थी परमात्मान न थी आप पाठमान न थी आमा न थी तो पच्छी बीचा टाइम नू को नहीं जो ने के पाच मारो किटला वक्षत नू यह तो छे ने बैच मारो अटला वक्षत नू जो वे संबजवान उसुच जो यह तेरा आप मुद्धो खास निकड़ों चेटलों कऊच उसामभड मुद्धो सोच जे खवर चेट हमारे अपना मजले यह 24 भगवान था चन तो आपना 24 तितन कर हमारे 24 तितन कर है आदिनात भगवान से लेकर मावी समय तक 24 भगवान हो गए और हमारे वापस दूसरा उल्टा आरा आएगा तब पदमनाद बगवान से लेकर पहले आरे वाले और 24 बगवान होंगे तो ये जब 24 बगवान होते है न तो उसके बीच में ही महाविदे क्षेतर में है एक क्षेतर के मतलब जो 480 पांच महाविदे के हो गए उसी में ही 480 का आकड़ा तो दिया है तो हमारे जब यहाँ 24 हुए आप समझे हमारे 24 और 24 48 ही हुए न तब वहाँ महाविदे के 480 हो गए हमारे 48 के सामने ही बरो बरसे तो वो 48 के सामने नहीं उपर 10 गिनना है पांच भरत 512 तो 10 तो 48 मतलब हमारे भी चारसो और उनके भी 480 हुए कि नहीं हमारे 48 और उनके 480 हो गए तो अब सुनिये हमारे तो उतसर बीनी अतसर बीनी दोनों आ गए और वहाँ कोई अवस्तित काल नहीं है तो हमारे दोनों के बराबर वहाँ एक हुए तो जब हमारे बीस कोड़ा कोड़ी काल गिनोगे ध्यान से सुनिए जब बीस कोड़ा कोड़ी काल गिनोगे तो अंतिम कितना काल होगा अपना अंतिम आज चौथे आरे के बाद चौथे आरे के अंति के बाद बीस हजार का पांचवारा बीस हजार का छठारा भगवान का निर्वान हुआ उसके बाद चालीस हजार ही होगे ना और उसके बाद के चालीस हजार तो असी हजार के बाद तिर्थन कर आ जाएंगे पांचमा भी लो चलो पांचमा भी लो तो एक कोड़ा कोड़ी नियून 40,000 है पांचमा भी जोड़ोगे तो 4, 5, 6 एक कोड़ी हुआ क्योंकि आपने वो 40,000 उसमें जोड दिये 5, 6, 6 तो 4, 12 कितना हुआ एक कोड़ी 4, 5, 6 तीनों पीछे के आरे एक कोड़ी हुए अच्छा ऐसे ही अब उल्टा हाओ 6, 5 और 4 वो भी एक कोड़ी होंगे अब ध्यान से सुनिए वो एक कोड़ी और ये कोड़ी तो 2 कोड़ी में ही हर जगा तीज़न कर जन्मेंगे कि नहीं तो बाकी के 18 कोड़ी में कोई भगवन नहीं कैसे हुँगे 7 गरव उचके तो भरत में पहले हुँगे बरत के पहले हुँगे साथ गरे जब तक उचके नहीं होंगे तब तक तिरसंगर जन्मेंगे नहीं जन्में नहीं हाँ बराबर तो अठारा कोड़ा कोड़ी तक माविदे में भी जन्मेंगे नहीं तो क्या अठारा कोड़ा कोड़ी का समय है मैं ये पूछ ली तो सीमंदर भगवान मों आई शेकेट लूचे अरे पहले ये मुद्धे पर आवो वो छोड़ो आप अभी कर्म भूमी आ कर्म भूमी पर दूसरा क्रिश्टिन नहीं देखो अब ये बताओ भरत छेत्रों में को कर्म भूमी बोला गया है भरत छेत्रों को कर्म भूमी बोला गया है तो कर्म भूमी पर ये तो कर्म अकर्म दोनों हो गई भरत छेत्रों में कर्म अकर्म दोनों भूमी हो गई तो ये 25 जो आरे देश है वो कभी भी कर्म से अकर्म हो सकते हैं ये बताओ चलो जो हमारे आर्य देश है बरत चेतर के वो कभी भी कर्म से अकर्म कभ होंगे अकर्म भी बनते है ना वो तो जबी भी अकर्म है जबी भी वो अकर्म है कर्म तो खाली दो ही कोड़ा कोडी में हुए तो वो दो कोड़ा कोडी के बाद 18 कोड़ा कोडी के बाद वापस भगवान ज अच्छा बोला ग्रव अप्ताया नियुद्वी ठीक शाद ग्रव ऊचके होंगे तो बहुत में पहले होंगे तो साध ग्रव ऊचके हुए तो भरस में तो परवात्मान चाहिए कि नहीं वैसे ही क्यों छे क्यू भूमी है ये बता हो माविदे में छे भूमी क्यू है मेरू प कोई भी एक मेरू परवत पर छे शिला क्यों होती है अगे पीछ जन्मे तो जरूरत पड़ेगी छे शिला की नहीं एक साथ जन्मेंगे चौबीस घंटे में तभी छे शिला है ना तो छे एक साथ क्यों चड़िये बताओ अगया है तो यह जब नियम लगेंगे ना तब 18 कोड़ा कोडी तो होता ही नहीं है आप यह नियम आएगा समझ में आ रहा है अधारा कोड़ा कोडी भरत खेट्र और आरवध क्षित्र में कैसे होगा मैं गिना हूँ करके अंदर के बाहर चला कोरिक माल उनका हाल क Pal ऐने अंदर हरिवर्ष खित्र वह तीन कोड दो गरिंए वह कोक्रण हैं Tschau और अब उसके अंदर के चार कोड़ा कोड़ी, चार कोड़ा कोड़ी, अंदर के उसके अंदर और जाओ, देखो चार कोड़ा कोड़ी, तीन कोड़ा कोड़ी, दो कोड़ा कोड़ी, कितने हुए चार और तीन साथ और दो नो, और भरत खेत्र का एक कोड़ा कोड़ी, तो दस क अरिवर्ष आया उसके तीन कोडा कोडी मतलब वहां का चार कोड़ा कोड़ी बराबर यहां का तीन कोड़ा कोड़ी का समय है समझ में आ रहा है और वही उसी के बराबर उसके बाहर दो कोड़ा कोड़ी का समय है हेमवर्ष खेत्र में और उससे बाहर आप आओ तो एक कोड़ा कोड़ी जितना समय है समझ में आ रहा है हमारा एक कोड़ा कोड़ी वहां के चार कोड़ा कोड़ी के बराबर हुआ बोलो भरत खेत्र में अठारा कोड़ा कोड़ी का समय आता ही नहीं है आता ही नी है, होता ही नी है, यह क्लियर हो रहा यहां से, क्योंकि गाथा में है यह नी कि उत्तर आपके उत्सर पिनी काल का 10 कोड़ा कोड़ी काल होता है, मूल पाठ में यह है यह नी, मूल पाठ में यह है यह नी, चार, तीन, साथ कोड़ा कोड़ी, हमेशा चार कोड़ा कोड़ी जैसा आ रहा उत्तर कुरू में, दक्षिन कुरू में, उसके बाहर आओ, हरी वर्ष में हमेशा तीन कोड़ा कोड़ी जितना रहा, उसके बाद आओ, बाहर उसमें दो कोड़ा की तो सि каз inferior हो गिया झाइट वन का उट्सर पिपझी काड़ मे अपने आप 10 स्रपको tops हो गया चारू क्षित्र के मिलकर 10 को ड़को अंगे खाली भर्ष जित्र के नहीं अचा एक भरत क्षित्र के दस कोड कोड़ी उसके वहां एक भरत का ईरिया जो map 2020 का है ना जो जो चार ख्षेत्र जहां पर मनुश्य है बाकि कई मनुश्य है भरत ख्षेत्र के आसपास तो पांचो भरत में पांचो भरत और पांचो एरावत के आगे के उतर कुरू दक्षीन कुरू और यह सब मिला के कितने हुए एरिया एक द्वीब के दस हुए तो दस कोड़ा कोड़ी हुए की नहीं बस दस कोड़ा कोड़ी ऐसे होते है खाली भरत के दस कोड़ा कोड़ी नहीं है जम्बू के उतर में दस कोड़ा कोड़ी जम्बू के दक्षीन में दस कोड़ा कोड़ी ऐसे ही घात की खन के उतर में दस कोड़ ताली भरत में ही बीर कोड़ी ऐसा कभीन होगा समझ लीजए गाspeed सर्पिडियां सर्पिडिय में बराबर क्लियर हुआ कि कोई प्रश्ना है बोलो हुआ हुआ क्लियर क्लियर 27 में क्लियर 30 में favorites होअ आपके है आप100 अनुटे हुआ हाह है बाटो मुद्दो पुञ्ण कोँ अज Dual तो आज आपको ये समझने के लिए है कि मूल पाठ में जो शब्द नहीं है उस इसाब से आपको उसर पिड़ी और उसके 20 कोडा-कोडी सागरोपम को इस प्रकार से लेना है क्योंकि तीर्थंकर परमातमा जब भी साथोग्रे उचके हुँगे तो अलु चयारे चुटा ता त्यारे तमने ना तो मड़िवा अलु अलु तो अलु आज मलेलू तो अतो वे जोईनत तो बोलती थीू उँ गन उच्छो यह वीरिते साइबोने गना उच्छो यह वीरिते अजी तू अंदर सुधी जा जम्भू द्वीप के नहीं तारो अवज अलु धीरो थी यह जिए ले ताने के एक नेट प्रॉब्लम चे जग्या बदली कर जेरा खास्मीरमर अवज जागे चे। तारो अवज जाई चे ले पाच्छू चालू करू चालू पूद वीप में मेरू के आसपास आ जाओ मेरू का एरिया कितना है खाली 31 जार घेरावा बराबर भदरशाल वन के पास मेरू परद का घेरावा सिर्फ 31 जार योजन है बराबर हाके ना हलो हलो मेरू नो घेरावो चे त्या 31 500 जार घेरावा है और आपका जम्बू का लाश्ट घेरावा है वह तीन लाग 15 जार बराबर उससे दस गुना है कि नहीं हां हां तो अंदर का जो एरिया है वह एक कोड़ा कोड़ी और बाहर का जो एरिया है वह अपने आप दस गुना बढ़ गया तो दस कोड़ा कोड़ी हो गया समझ मावेच मरिवाद तो जो अंदर का एरिया है आप समझो बहुत छोटा है उसमें कला कमीनिट क्या बाहर के हिसाब से चलेगा देखो एरिया है सुनो एरिया है एरिया है आपके 31,500 उसका आधा करो उसका 16,000 योजन में 24 गंटे होते हैं 16,000 योजन में भी 24 गंटे और 1,60,000 में भी 24 गंटे पॉसिबल है कला कमीनिट का फरक है की नहीं कर नहीं जवाब नतिया तो तमार मने की समद नद पढ़ती निदो हूँ खाली बोली ना रेकॉड करी ना मुखी दो जो मेरू का आग अंदर का घिरवा है वो है 31,500 और बाहर बराबर उससे 10 गुना 3,15,000 आपको योजन मिलेगा जम्बू जीप का तो जो अंदर का है वो उसका एक दिन मतलब इतने कम एरिया की घड़ी और बाहर की घड़ी में फर्क होता है समझ में आ रहा है आपको खाली अंदर का 31,500 अगर घुमना है उसको भी 24 गंटा लगेगा आधी में फर्क होगा कि नहीं होगा सीधी बात होगा ही होगा तो बाहर की जो हमारी घड़ी है जम्बू दिप भरतचेत्रवाली वो 10 गुना आगे है है क की नहीं बताओ उससे अंदर की जो घड़ी होगी वो 10 गुना कम होगी अंदर का एक दिन हमारा बाहर का आपका एक दिन हमारा आज का 24 गंटा आज हम जंबू द्वीप में है भरत चित्र में इसलिए मैं कह सकती हूँ कि हमारा जब एक सुर्योदय से दूसरे सुर्योदय का 24 गंटा जाएगा वो 24 गंटे के एक लाक मिनिट के बराबर 3,15,000 योजन का 24 गंटा अगर होते हो तो एक दिन हो 3,15,000 योजन में अगर एक दिन गिनो आप तो उसी उतने ही समय को आपको 31,500 में 10 दिन गिनना पड़ेगा बोलो गिनना पड़ेगा की नहीं तो सीधा जवाब है कि अगर बाहर का एक कोड़ा कोड़ी का एरिया है तो अंदर का आपका एरिया अपने आप 10 कोड़ा कोड़ी हो गया बाहर का एक वर्ष अंदर का 10 वर्ष बाहर का 10 वर्ष अंदर का 100 वर्ष बाहर का 100 वर्ष अंदर का 1000 वर्ष समझ में आ रहा है तो बाहर का एक कोड़ा कोड़ अंदर का दस कोड़ा कोड़ तो ये जो तस कोड़ा कोड़ी का जो घंगणी थे ना वो पूरे जंबू द्वीब का बाहर केरिया से अंदर तक है तो हमारा भरत का एक ही कोड़ा कोड़ी में दस कोड़ा कोड़ी का उच्सर पिणी का समय निकल गया और ऐसे ही प्रत्य पांचों भरत का एक ही कोड़ा कोड़ी में उच्सर पिणी का निकला और दूसरे एक ही कोड़ा कोड़ी में दूसरे उच्सर पिणी का निकल गया उसके बराबर अंदर के बीस कोडा कोडी अपने हाँ कभी भशचे तरतर के एरिया में बीन कोड़ा कोडी का समय जाए समय की द्रष्टी से वह पॉसिबल नहीं है बराबर इसलिए मूल पाठ में भी उसका समय नहीं दिया है लेकिन भगवती सुत्र के मूल पाठ में यह उसर पेनी एक उसर पेनी बराबर दस कोड़ा कोड़ी का समय गिनना है एक उसर पेनी उसर पेनी बराबर दस कोड़ा कोड़ी का समय दोनों मिलके काल मान भरत सबोड़ीप में 20ड़ा कोड़ी और सकता है пुशकरवर सबसकों कभी नहीं नहीं क्ट पूर ड्वीप के सब्सक्राइब कर 20ड़ा कोड़ी होते हैं यह बात बहुत इंपोर्टन है और इसको समझनी बहुत ज़रूरी भी है जिस काल में जीवों के संगेन संसानादी उत्रोत्तर अधिक अधिक शूप होते है आयुश्य ओगाना उत्रोत्तर बढ़ती जाती है उत्थान कर्म बल वीर्य और पुरुष्कार प्राक्रम की क्रमशह वृद्धी होती है पुद्गलों के वर्ण गंदर असस परश भी क्रमशह सूप शूपतर होते रहते हैं उसी में वृद्धी होते होते क्रमशह उच्चतम अवस्था आ जाती है उसको उत्सरपिणी कहा गया है अब समझ में आया संब्डायू हां संब्डायू ने बस तो जो फरीती रीपीट करूँ चू सामडी ले भारत ख्षेत्रों मा 20 कोडा कोडे नहीं आखा जम्बूत वीपना 20 कोडा कोडा जम्बूत वीपना दक्षीन मा 10 कोडा कोडी थया और उत्तर मा 10 कोडा कोडी थया ये не 20 कोडी बस एवी रिते बद्दा द्वीप मां पांचे द्वीप मां वीस कोड़ा कोड़ी एवी रिते पड़ भरत ना वीस कोड़ा कोड़ी नहीं समझाई जब आ क्लियर वाच्चे एट लें मूल पाठ मां पाठ नथी कराण के अंदर के एरिया में जब 10 गुना अंदर से 10 गुना बाहर एरिया बढ़ गया की नहीं अपने आप तो आप बाहर का 24 गंटा तो अंदर के तो 10 दिन हो गए एक दिन बाहर अगर आपको 3,15,000 में योजन घुमते हुए सुर्य को 24 गंटे लगेंगे तो 31,500 गुमने में कितना समय जाएगा उसे बाहर का एक दिन अंदर का 10 दिन हुआ की नहीं बाहर का एक कोड़ा कोड़ी अंदर का 10 कोड़ा कोड़ी अपने आप हो गया बई इसलिए दो ही कोड़ा कोड़ी भरत में रहेगा और उसी में तिर्थंकर परमात्मा का जन्म और जब यहां होगा तब भी सभी माविदे में भी होगा तो आप जब दो ही कोड़ा-कोडी आये उसार पेडे utilizar ठोप शमझ लो तो फिर च्प जगा स्वचन कर सब्सक्राइए Suppose cap वां तो आइज रहेगा ही ना उतना सूध भाल तो रहेगा ही रहेगा कि दो कोड़ा-कोडी ते ज्यादा फरक नहीं पड़ाय अपने में चोलो आगे अब अउसर पिनी काल जीस काल में जीवों के संगय और संसान आयुश्य होगा ना क्रमश हीन होते हैं अब आप समझ लीजेया के ये काल तो मात्र भरत में आया अंदर तो आया ही नहीं तो हमारा तो एकी कोड़ा कोड़ी हमेशा रहेगा आप समझ रहे हो और अंदर में कभी एक कोड़ा कोड़ी आना ही नहीं है बराबर अंदर तो कभी भी वो कर्मश होगी नहीं ना हम् जो तीन कोड़ा कोड़ी वाला है वो तीन कोड़ा कोड़ी वाला हमेशा रहने वाला कोड़ी लेकिन वहां पर मनुष्य नहीं है बराबर भूमी तो है ना हाँ आओ इससे ये साबित हो रहा है अब मानना नहीं मानना मात्मा को नहीं मानना अभी उनकी मर्जी आ जाती है इसलिए अपन कुछ कर नहीं सकते लेकिन जिसको समझ में आ गया है उनको तो समझ में आई गया पांच भरत पांच एरावत आदी दस कर्म भूमी क्षेत्रों में ही ये दोनों काल होते हैं वहीं पे काल का परिवर्तन होता है माविदे क्षेत्रों में और तीस कर्म भूमी में अडित्वीब के बाहर भी और देवलोक आदी किसी भी क्षेत्रों में sûr पीनी काल होता नहीं अब समझे में आया उचभी देवफलोक इंए अन्यक्षध्रIC अकर्म भूमी मां इंए न्य ऱिति बार न पर कहीं भी सुर्यण रोज हो गया है यह सुछ घूम रहे हैं तो यह सुछ्थे आरग जैसाद दूसरे अरे जैसा तीसरे जैसा चौथा और जैसा प्रभाव मिलेगात उतना समय नी रेने वाल wat clear हो रहे हैं होढा उनको उतना प्रभाव मिल रहे है इंज्समेहिनी हो रहे है उतना आपसो ड़ि एक कोड़ा कोड़ी में तीन आरे आ गए, तो आगे के आरे में, पहला दूसरा तीसरे आरे में, आधा कोड़ा कोड़ी से ज्यादा समय नहीं आएगा, पांच महाविदे में अरियन भगवन्तों के प्रती कमण सहीत, पंच महावरत रूप धर्म का उपदेश क्या देते हैं, यह गोतम शक्य नहीं, देखो, पांच महाविदे में अरियन भगवन्तों प्रती कमण सहीत, पंच महावरत रूप धर्म का उपदेश महाविदे में नहीं देते हैं, बगवान मना कर रहे है, महाविदे में अरियन भगवान थोका प्रतिक्रमन सहुआ, पंच महावरत धर्मका उपदेश ही नहीं。 पांच भरत और पांच एरावत में प्रथम और अंतीम वे दो अरियन्द बगवान ही प्रतिकमन सहीद पांच मावरत रूप धर्म का उपदेश देते। ये भी मूल पाठ में है। वो चतुरियाम में पहला है सर्वथा प्राणादिपात वीर्मन, फिर सर्वथा मृशावाद वीर्मन, फिर सर्वथा अनादा अदततान वीर्मन और सर्वथा परिग्रव वीर्मन ये चार होता है। परिग्रम में ही स्त्री धन आदी सर्व का समावेश हो जाता है। माविदे क्षेत्रों में और भरत एरावल क्षेत्रों में मद्य के 22 तीथंकरों के शाशनकाल में मनुश्य रुजु और प्राग्न होने से तीथंकरों परमात्मा चतुरियाम धर्म की प्ररूपना करते हैं। रुजु और जड तथा वक्र और जड प्रक्रूती के मनुश्यों के लिए तीथंकरों ने 5 महाव्रत और सह प्रतिक्रमा रूप धर्म का उपदेश दिना है। थ समझ मा अव्यू। सर्वता अदतदान वीर्मन, सर्वता मैथून वीर्मन और सर्वता परिग्रवी सर्वता मैथून वीर्मन अलग से दिया समझ माव्यू दर्रोज सुबे और शाम नियम पूर्वत प्रतिकरवन करना वो सव प्रतिकरवन धर्म हुआ भरत एरवत क्षित्र में प्रथम और अंतिम तिर्थंगरों के समय मनुश्य क्रमश रूजु जड़ वक्र होने के कारण यहाँ पर ही इस प्रकार के सब प्रतिक्रमन धर्म का प्रथम और अंतिम तिर्जंदरों के वक्र और जड़ प्रजा होने के मनुश्य होने के कारण पंच महावृत रूप धर्म और उभयकाल प्रतिक्रमन करने रूप धर्म की प्रणूपना कही गई है इस प्रकार धर्म की प्रणुप नामे क्षेत्र और काल अश्रई अंतर है और ये अंतर व्योहार मात्र का है तात्वी घ्रूप में उसमें कोई भेद नहीं होता बराबत अब जम्भू द्वीप में कितने तिर्थंकर उतसर पीड़ी में अवसर पीड़ी के कितने तिर्थंकर हुए अब यह तिर्थंकर परमत्मा का बात हम कल करें पूरे कल के एपिसोड में आ जाएगा पूरे में क्योंकि उसमें आपको सूरुत विच्षेत काल ॥ फिर यह सब आज जाएगा साश्वत काल सूरुत विच्षत काल कालिक सुरुत कव विच्षेत हुआ यह सब बाता जाएग और आज खतम नहीं हो पाएगा पूर्व गज्ट पूर्व अपरम्हा नू साथ्षन किटला वरस चाल से बद्धू जावी जसे मा चतूर वीद संगनी व्यवस्ता बद्धू आवी जसे अच्छा एले बदू आजे पूरू नहीं था है यहने आपने काले लेए राइट आजना एपिसोड मा सौथी महत वनू मा विदे या दस कोडा कोडी नोज पॉइंट महत वनू चे आजना एपिसोड मा दस कोडा कोडी नू कन्फरमेशन आवी जाएले किटलू इजी थे ज़े जवी चारू बराबर हाँ हाँ है तो मोकली सथ ने खास साइब हूं तो कैस सांबलो आवाथ पाठ माश आउचे प्रेटलेवसू करवान नए तो रेकॉल बन करें ना करूं हवे करूं चाल जैजी नेंदर झाल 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 झाल